बीदर जिले के चार खेत्रों में पुलिस दिकारियों की एक टीम ने वहानों की जांच की तो करोर रुपे का गांजा बरामत हुआ और चार लोगों को गिरिफतार किया गया जलापुलिस दिक शर्ख चन्नबसवना एसल ने कहा प्रारमी जांच में पता चला है कि गांजे को पड़ोसी राज तिलंगाना और आंदरप्रदेश के रास्ते मुंबई पहुंचाया जा रहा है बीदर रस्पी ने बताया कि आरोपियों को गिरिफतार कर न्याई खिरासत में भेज दिया गया है गांधी गंज थानेक शेत्र से 74.78 रुपे कीमत का 4.478 किलोग्राम गांजा जब्त कर एक आरोपियों को गिरिफतार कर लिया गया है एक अन्य फरार है पुलिस इंस्पेक्टर हनुमार डपा, PSI इप सगिता, ASI विनायक, स्टाफ नवीन, संजु कुमार, गंगाधर, चंद्रकांता, इस्माईल ने चापे मारी कर गांजा जब्त किया है और एक अन्य मामले में गांधी गंज पुलिस ने 5.03 लाक रुपे कीमत का 5.03 ग्राम गांजा जब्त कर दो लोगों को गिरिफतार किया है बना खेली वह हुम्राबाद में गांजा बजने वाले आरोपी को गिरिफतार किया है आरोपी ओरिसा के एक खेत में भांग की खेती कर रहा था और अन्दप्रदेश के सिलोरो शहर में इसका भंडारन कर रहा था उसने कहा कि वह उन्हें वहां से राजमंदरी और विशाका पत्नम सहीद विभी नजीलों में भेजता था चिटगुपा पुलिस ने चिटगुपा तालुका बिलकेरा क्रॉस के पास चिटगुपा मार्ग से आंदप्रदेश से मुंबई तक गांजा ले जा रहे एक वेक्ति को गिरिफतार किया है जानकारी के अमसार बीदर तालुका के भंगुर में स्थापिट चेक पोस्ट पर चेकिंग की जा रही है वे आंतरिक मार्ग से कार से मुंबई के लिए रवारा हुए चैनबस्वना ने कहा कि पुलिस ने कार से एक दशलो पांची करोड रुपे का कांजा और दसलाक रुपे की एक कार जप्त की है इस अफसे पर महेश मेडनावर जिलातरिक पुलिस अधिक्षक बीदर डियस्पी सतीश केम और शिवांचु राजपूत हुमनाबार डियस्पी के अलावा सफलकारे में भाग लेने वाले पुलिस अधिकारी कर्मचारी और सेकर में उपस्तित रहे केपी इनुस के कैमरमान संतोष के साथ समवादता खुसरेमत की रिपूर्ट आब चाहरे कि आब रहे क्ट्यबस अधिकारी तोष के अगल पर अया कि रिए थ। mandated यहां पेडलर सिधरे बेरे बेरे अंधरे हंत अंतों कैद आटता हुगत्तु आत्रा इरुवंतु अधरा इतरा नम्मलव कुडा इधरे के लुबर नना वरेष्म अधिलेद लुबर अंधिपरना आटता हुगत्तु आतरा इतरा